हो गया सर स्टार्ट। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? एग्जाम में आप सभी का स्वागत है। मैं अवनीश, और बताइए आप सभी कैसे हैं? गुड इवनिंग टू ऑल। कैसे हैं आप सभी? सब बढ़िया एकदम गजब। हाँ, हेलो अंजलि, हेलो सतीश, अभय, संजय, कैसे हैं आप सभी? मुकुल, प्रशांत रॉय। चलो स्टार्ट करते हैं क्लास। और अभी आपको पता है कि अभी नया ही वो आया है, टेंटेटिव वैकेंसीज आई हैं 2019 की SSC JE की, तो उसके बारे में बात करनी है। तो उन्होंने उसमें से आपका एमईएस वाला जो पार्ट है उसको ही अलग कर दिया है, तो हो सकता है कि उसका कुछ अलग से निकाला जाए, जेई की वैकेंसीज को रेलवेज अलग से निकाले और एमईएस अलग से निकाले, तो ये चीज़ें हो सकती हैं। और अभी वैकेंसीज यदि ज़्यादा यदि एमईएस में निकलती तो कम से कम होती चार सौ पाँच सौ वैकेंसीज हो, चार सौ तो होती कम से कम, तो इसलिए वैकेंसी ज़्यादा बढ़ जाती है। पर अभी आपका सीपीडब्ल्यूडी में मैंने बताया था आपको 277 करीब आएगी, पर वो 273 करीब ही आई हैं, तो, तो कुल मिला के 600 प्लस वैकेंसीज हैं, ठीक है। तो काफ़ी कम है ये, आप पिछली बार से यदि कंपेरिजन करें तो काफ़ी कम है। बट अभी आपको टेंशन नहीं लेनी है यार कि जितना हाँ वैकेंसी डिक्रीजेज हुई हैं, बट अभी ये टेंटेटिव वैकेंसीज हैं, हो सकता है कि आगे जाके वैकेंसीज बढ़ जाएं। ओके, तो आपको टेंशन नहीं लेना है, जितना है उतने में ही अभी पढ़ाई करिए। Not be distract in this time, क्योंकि अभी एग्जाम पास आने वाला है, बहुत सारे लोगों के एडमिट कार्ड आ भी गए हैं, तो अपनी पढ़ाई पे अभी फोकस करिए, लास्ट में जो भी होगा देखा जाएगा। ओके, हाँ अलग से निकाले एमएस, जस्ट लाइक अ रेलवेज, हो सकता है कि वो अलग से निकाले एमएस को, क्योंकि पिछली बार तो उन्होंने एमएस दिया था, पर इस बार उन्होंने एमएस को नहीं दिया है। ये है मेन फंडा, और इसलिए हो सकता है कि उसमें कोई दिक्कत हो जाए। चलो कोई बात नहीं, जितना है हम इसमें करेंगे अभी, और आगे आपकी वैकेंसीज बढ़ भी सकती हैं, वो आगे हम देख लेंगे। चलो डिफरेंट वैकेंसीज पब्लिश्ड होगा, हाँ हाँ चलो स्टार्ट करते हैं आज। देखो मैंने आपको जो आ, आपकी क्लास कराई थी मैथ एंड क्लास, उसमें कुछ टॉपिक्स रह गए थे, जैसे highway engineering रह गया था, तो उस highway engineering को हम यहाँ यहीं पे कवर कर लेंगे। अच्छा लास्ट टाइम में क्या करना चाहिए, चलो बताता हूँ, लास्ट में बताऊंगा अभी। पहले आप हाँ टेस्ट सीरीज का पीडीएफ डलवा दिया है मैंने, Telegram group पर डलना नहीं है क्या अभी? आ, तीन आ, दो तीन चार पाँच छः, पाँच टेस्ट आपके के हो गए हैं। ओके चलो बात करते हैं अब। और जो आप अब मैं जो करा रहा हूँ वो आपका हाईवे करा रहा हूँ, हाईवे के क्वेश्चंस मैं यहाँ पे करा देता हूँ।
सर ये कौन सा कलर था, ब्लैक वाला ये लग रहा है सर। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाईवे जल्दी कवर कर लेंगे, मुझे मेरे पास एक घंटा ही है आज, ठीक है। मैं एक घंटे के अंदर आपको 50 प्लस क्वेश्चन कराना चाहता, चाहता हूं, तो जल्दी करेंगे। ओके जल्दी करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पे आ गया है। All the specification of a highway planning and design are given by IRC, CRI, RI, MVA and HRB। बताइए मुझे जो स्पेसिफिकेशन ऑफ हाईवे ने दिए थे सबसे पहले किसने दिए थे? तो आपको पता है कि इंडियन रोड कांग्रेस जो आपका 19 किसमें बना था, वो 1934 में उसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ। ओके, और जैका कमेटी के रेफरेंस पे हमने आपके इंडियन रोड कांग्रेस को बनाया। फिर उसके बाद हमने क्या किया कि 1943 के करीब हमने आपका सीआरआर बनाई, इसको हम बोलते हैं सेंट्रल रोड रिसर्च सेंटर, जिसमें हमें डिफरेंट टाइप के जो रोड्स हैं उनके बारे में बात करी। और फिर उसके बाद आपका फर्स्ट 20 ईयर रोड प्लान आया। तो सबसे पहले जो बात की गई थी वो इंडियन रोड कांग्रेस में की गई थी, एंड ए इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आपका एसएससी जेई अभी का क्वेश्चन है, तो ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में आ रहे हैं, इन पे आपको ध्यान देना है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे क्विकली। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है the division of the Indian road into the four classes, national highway, state highway, district road, village road was proposed by Pierre Terrassegate, National Transport Policy Committee, the Indian Road Congress 1934 and the Nagpur Road Plan. Actually ये जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया था, इसका जो आंसर दिया था आपके एसएससी ने पहले स्टार्टिंग में वो आईआरसी दिया था। फिर बाद में उन्होंने बोला कि इसका जो आंसर है वो ये ठीक नहीं है, तो सबको वन मार्क्स टू ऑल कर दिया था, वन मार्क्स टू ऑल कर दिया था। पर यदि मैं बात करूं कि इसका एक्चुअल आंसर क्या है, तो मैं बोलूंगा this is the Nagpur road plan. तो नागपुर रोड प्लान के अंदर ही हमने डिफरेंट टाइप की रोड्स के बारे में बात की थी। This is the four classes of road, वो थी आपकी national highway, state highway, district road and the village road. तो मोस्ट अप्रोप्रिएट जो आंसर है वो आपका डी है, ठीक है। 1943 से आपका स्टार्ट होता, 20 साल का प्लान था, लेकिन फिर चाइना आ गया, चाइना ने वॉर कर दिया और ये जो आपका प्लान है ये पूरा नहीं हो पाया टाइम से और इसको पहले ही खत्म कर दिया गया। ये आप ध्यान रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, जवाब देंगे। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है the which of the following is a unmetalled road. इनमें से कौन सा आपका अनमेटल्ड रोड है? The cement concrete road only, earthen road only, all of the above and the bituminous road only. Unmetalled road कौन सी होती है इनमें से?
हाँ हाँ ठीक, ओके। देखो गाइस अब लास्ट टाइम चल रहा है तो मैं आपको ना ज्यादा से ज्यादा टाइम दूंगा कि मैं आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं करूंगा कि ये कर लो, क्वेश्चन ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा। मेरा मेन प्लान ये रहेगा कि जितना हमने पढ़ा एक साल के अंदर हम उसको ढंग से रिवाइज कर सके। ये मेरा ये होता है कि स्टूडेंट का, क्योंकि मैं तो ये कहता हूँ बच्चों से कि जब आपका एग्जाम होने वाला हो उससे पाँच छह दिन पहले आपको सब चीज छोड़ देनी चाहिए। जो मतलब आप जहां जहां से सोर्सेज से पढ़ रहे हैं उससे आपको सिर्फ अपने ऊपर रिविजन करना चाहिए और रिविजन पर ध्यान देना चाहिए, ठीक है। तो हो सकता है कि मेरी लास्ट क्लास हो, आ, मतलब पेपर से पहले की, ट्वेंटी सेवन को मैं आऊँगा आपकी क्लास लेने के लिए, बट अभी मैं इसलिए करूंगा कि आपको अपने ऊपर रिवीजन करना है ज़्यादा से ज़्यादा, कि आप रिवाइज कर सकें चीज़ों को। ओके, अब देखो मैं बात करूंगा कि which of the following is unmetalled road. Metal, unmetalled road, metal road का मतलब क्या होता है? मेटलिक साउंड, मेटलिक रोड का मतलब ये होता है कि जो आपका टॉप सरफेस है उस टॉप सरफेस की फिनिशिंग कैसी है, उसको हम बोलते हैं कि ये मेटल्ड है, अनमेटल्ड है। यदि आपके लोड बियरिंग कैपेसिटी ऐसा है कि रोड में एब्रेशंस नहीं हो रहे हैं, एब्रेशंस की टेंडेंसी नहीं है, तो उनको हम बोलते हैं कि आपका मेटल्ड रोड है। ओके, क्या है ये? ये आपका मेटल रोड है। तो in this case the cement concrete is metalled road and the bituminous road is also. लेकिन जो अर्दन रोड होती है उनमें आपका वियर एंड टीयर बहुत ज्यादा होता है, तो उनको हम मेटल रोड में नहीं रखते हैं, it is a unmetalled road and the B is answer for this question. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट पे। हाँ, एनालिसिस दूंगा मैं 27 को, एनालिसिस मैं आपको दे रहा हूँ, रोजाना देने आऊंगा, टेंशन मत लीजिए आप, बीच बीच में आता रहूंगा आपको मोटिवेट करने के लिए। चलो, हाँ, वैकेंसीज कम आई हैं, ऋषभ त्रिपाठी आ, काफी कम आई हैं आ, कि पिछली बार आपका 1500 प्लस वैकेंसीज थी, इस बार तो आपका 600 प्लस को वैकेंसी आई है, तो बहुत ही कम वैकेंसीज कर दी है उन्होंने। पर चलो देखते हैं अब क्या हो सकता है यार, मतलब हर चीज में बच्चों को बच्चों को बिल्कुल ही मतलब क्या करेंगे यार, क्या करना चाहेंगे यार। इससे ज्यादा वैकेंसी तो आपका rajasthan je में आ गई है, बट वो ये कि वो हर साल नहीं निकलती ना, ये हर साल निकलती है, ये है बात बस। चलिए, what is answer for this question? Question का जवाब देंगे। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है according to the highway research board soil are classified into the कितने टाइप का। तो जो आपका हाईवे रिसर्च बोर्ड है उसके हिसाब से हम बात करूं तो हम ग्रुप इंडेक्स से बात करते हैं, और वो आपका जो सोइल है उसको सेवन ग्रुप्स में डिवाइड करता है, सेवन ग्रुप में डिवाइड करता है, A one, A two, A three, A four. यदि आपका जो नंबर है वो कम होगा तो हम बोलेंगे it is a better soil. यदि जैसे जैसे नंबर बढ़ता जाएगा तो हम उसको बोलेंगे कि ये आपकी पुअर सॉइल है। तो हमने सात ग्रुप में डिवाइड किया है H as per the highway research board and D is answer for this question. चलिए जल्दी करिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, जवाब दीजिए। एमईएस की वैकेंसी का ये करेंगे कि वो उसकी वैकेंसीज को अलग से निकालें। हो सकता है कि वो आपका जैसे रेलवेज में वैकेंसी अलग अलग निकल, निकल रही है अब, तो ऐसे ही आपका एमएस का वैकेंसीज को अलग से निकाला जाएगा।
ठीक है, बस वो बच गए जिनका, जिनका इस बार था वो बच गए हैं यार, वो मैं बोलूंगा कि वो लकी हैं, बस उनका हो जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आगे जवाब देंगे, बड़ा, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है ये। तो देखो हम बात करेंगे which road patterns was assumed to be prepare for formula of Nagpur road plan. Nagpur road plan जो 1943 में स्टार्ट हुआ था, 1961 में खत्म हो गया था, तो वो आपका स्टार एंड ग्रिड पैटर्न पे बेस्ड था। उसमें आपकी रोड को चार टाइप में बांटा गया था, मैं आपको बता चुका हूं पहले ही। And this is a star and grid pattern, okay, and B is answer for this question. इस पैटर्न पे आपकी रोड को बनाया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया स्क्रीन पे, जवाब दीजिए क्विकली। हाँ नहीं, एक्सप्रेसवे तो आपका जो बॉम्बे में था और जो आपका आ, लखनऊ था उनमें थे, और नागपुर वाले में एक्सप्रेसवे के कोई टेंशन नहीं थी। ठीक है, चलिए चलो क्वेश्चन में आपसे बोला गया है the cross slope given to the pavement safe drainage is water is. तो आपको पता है कि यदि मुझे ड्रेनेज की प्रॉब्लम को से दिक्कत है तो मुझे ड्रेनेज के लिए मुझे कैम्बर को प्रोवाइड करना पड़ता है, and it is a minimum super elevation. इसकी वैल्यू आपकी मिनिमम आपका होता है three percent and maximum is five percent for the plain terrain. Plain terrain के लिए हम इसकी वैल्यू को ये रखते हैं, ये आपको पता होगा। ठीक है, तो आंसर क्या है इसका? आंसर आपका हो जाएगा सी, एंड सी इसका answer for this question. Shoulder पता है आपको कहां यूज करते हैं, कैंट पता है, कैंट आपका सुपर एलिवेशन ही है, and the curve is the distance of the pedestrian, जो पेडिस्ट्रियन के पे हम आपकी प्रोवाइड करते हैं उसको हम कर्व बोलते हैं। चलते हैं नेक्स्ट पे, करिए नेक्स्ट। ये सब क्वेश्चन आए हुए हैं आपके, तो आपको लिखा हुआ भी आ रहा होगा कि कहां कहां पे आए हुए क्वेश्चन हैं, तो ऐसे क्वेश्चन ही आपके एग्जाम में आएंगे, टेंशन मत लीजिए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में आप, आप क्या है, in highway and ascending gradient आपको दिया हुआ है one metre in hundred, one in hundred होगा ये, it is not one metre, it is one in hundred, and meet the descending gradient in one in eighty, determine the deviation angle. Simple सा क्वेश्चन है। चलिए अब देखो क्या है इस क्वेश्चन में कि यदि मैं बात करता हूं कि आपको N1 की वैल्यू आपको दी हुई है, it is a positive gradient and is one by hundred, and N2 की जो वैल्यू आपको दी हुई है it is minus one upon eighty. तो यदि मैं बात करूंगा डेविएशन एंगल की, it is N one minus के एन टू, अभी आपका है वन बाई हंड्रेड, ये आपका हो जाएगा one by eighty, and this is eight hundred, और ये आपका हो जाएगा एटीन। तो यदि आप इसको काटोगे तो आपका हो जाएगा nine by four hundred, it is nine by four hundred. And answer क्या आ रहा है, बी आ रहा है, उसका सी भी आ रहा है, तो सी वाले बड़ा ध्यान रखें क्वेश्चन को क्या क्या पूछा है। बी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन, ठीक है, नाइन बाई फोर हंड्रेड।
How the patterns work practically. देखो पैटर्न्स कैसे वर्क करता है प्रैक्टिकली, ये मतलब होता है कि जब, जब मैं आपकी कोई रोड बनाता हूं तो यदि मैं आपके डिफरेंट टाइप के रोड प्लान बनाऊंगा तो मुझे उनमें डिफरेंशिएट करना पड़ेगा ना कि भाई ये रोड प्लान इसका था, और ये डिपेंड करता है आपकी लोडिंग कैपेसिटी पे कि भाई पहले आपका जो व्हीकल ट्रैफिक था वो इतना आ रहा था और अब इतना आ रहा है। तो उन ग्रिड पैटर्न्स जो हम बनाते हैं अब डिफरेंट टाइप के पैटर्न्स वो इसलिए बनाते हैं कि भाई अब पहले किसकी जरूरत थी और अब किसकी जरूरत है, उसके हिसाब से हम पैटर्न्स को डिस्क्राइब करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, the PIEV represent the passenger intersection entry in the exit below. देखो क्या होता है, PIV is used for the reaction time. जब आपने कोई व्हीकल को देखा और लगा कि वो आपसे कुचला जाएगा, आप उसको अल्लाह को प्यारा कर दोगे, तो उसके लिए क्या करते हैं, उसके लिए आप डिफरेंट टाइप के रिएक्शन टाइम को डिस्क्राइब करते हैं। This is a perception time, interaction time, the emotion time, the violation time. ठीक है, तो सबसे पहले आपके दिमाग में आता है यार ये क्या हो रहा है, फिर आप सोचते हो कि अब मैं क्या डिसीजन लूं, फिर आपका होता है यार ये बंदा सामने क्यों आया, फिर आप क्या करते हैं अब मुझे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। तो ये क्या होते हैं, ये PIEV theory है एंड PIEV theory. ये आपका आरबीजी में क्वेश्चन आया था and it's the reaction time. और रिएक्शन टाइम को पता ही है कि यदि मैं बात करूं आपके स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस के लिए it is are 2.5 second and the overtaking sight distance के लिए हम 2 सेकंड को डिस्क्राइब करते हैं फॉर डिजाइनिंग। ओके, तो आंसर क्या है, डी, एंड डी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलिए ठीक है यार, हाँ देखो बहुत बुरा तो लगता ही है यार गाइस कि ना आप, आप मेहनत कर रहे हैं और वैकेंसीज कम दे रहे हैं, बट मैं फिर भी आपसे ये बोलूंगा अपने आपको मोटिवेट रखिए, है ना, क्योंकि देखो आ, आपको एक सीट चाहिए, यदि आप अपने लिए मेहनत करोगे तो आपको एक सीट चाहिए, पर ये कहना आसान होता है, बट जब आप बैठते हो मेन जो आपका कॉम्पिटिशन होता है उसमें बैठते हैं तो सब एक सीट ही नहीं मिल पाती है, तो वही बात होती है ना। पर कोई बात नहीं, देखो जो हमारे पास है हम उससे लड़ सकते हैं। यदि आप, आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप उन चीजों के लिए लड़ लो, है ना, और अपना टाइम खराब कर लो, बहुत सारा टाइम खराब कर लो कि यार ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, पूरी डिबेट कर लो, या फिर अपने पढ़ाई कर लो। यदि आप पढ़ाई करोगे तो कहीं ना कहीं हो जाएगा, ये, ये मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ। ठीक है, चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, बताइए क्या आंसर होगा इसका। देखो जब हम बात करते हैं आपके डिफरेंट टाइप की रोड्स के लिए तो हमें डिफरेंट टाइप का कैमरा को प्रोवाइड करना पड़ता है। ये डिपेंड करता है आपके हैवी रेनफॉल पे और आपके लाइट रेनफॉल पे। यदि मैं बात करूं कि यदि आपका आरसीसी और RCC and the bituminous road है तो हम क्या करते हैं कि उस वाले केस में आपके लाइट रेनफॉल के लिए और आपके हैवी रेनफॉल के लिए वैल्यू अलग अलग होती है, and this is 1.7% and this is 2%। ये RCC road and the bituminous road के लिए, किसके लिए है, it is RCC and the high bituminous road. फिर हम बात करते हैं थिन बिटुमिनस रोड के लिए। थिन बिटुमिनस रोड के लिए ये वैल्यू आपकी 2% एंड द 2.5%।
फिर हम बात करते हैं आपके वाटर बाउंड मैकाडैम के लिए, this is are 2.5% and the 3%। फिर हम बात करते हैं आपके अर्दन रोड के लिए, तो अर्दन रोड के लिए जो वैल्यू होती है वो 3% से 4% के बीच में लाई कर जाती है। अब क्वेश्चन में आपसे पूछा गया the recommendation camber value on the relative impervious soil, तो इंपरवियस सॉइल तो इसके अंदर आएगी, तो 1.7 से 2% के बीच में इसका आंसर होगा and C is answer for this question. It is very very important table exam में, हर एग्जाम में आप स्टेट लेवल ले लो, आप अपना जे ले लो, आप अपना ए ले लो, एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में इससे आ जाता है, तो इसको ध्यान से याद कर लेना है, ठीक है। अब यार देखो क्या है कि बच्चे पूछ रहे हैं sir similar date of SSC में क्या हुआ, एंड uh, मैं आपको बताना चाहता हूँ उसके बारे में भी कि देखो सिमिलर डेट ऑफ SSC में उन्होंने बोला है कि अभी टाइम लगेगा इसमें, और टाइम का मतलब यही है कि वो करना नहीं चाह रहे हैं एंड uh, आपका एग्जाम पहले हो जाएगा। मेन बात यह है, क्योंकि हर चीज को फाइल करने में टाइम लगता है और प्रोसेस इतना बेकार है कि आप जाएंगे करेंगे फिर प्रोसेस जाएगा, फिर वहां पे डेट मिलेगी, तो बहुत बड़ा प्रोसेस है, उससे पहले आपका एग्जाम हो जाएगा। फिर क्या फायदा होगा यार बताओ, फिर फायदा क्या होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे the minimum roadway width on a single lane bridge as per the IRC standard. चलो हाँ, कोर्ट का चक्कर और क्या है। चलिए what is answer for this question, जवाब देंगे डी डी डी, सबका डी आंसर आ रहा है। वेरी सिंपल क्वेश्चन है, पूछा गया आपसे। देखो गलती करोगे आप जल्दीबाजी में, आपने देखा सिंगल लेन रोड की बात की जा रही है एंड द आंसर आप लगा दोगे तो आंसर आपको, आप बोलोगे कि सर इसके अंदर 3.75 तो है ही नहीं, तो मैं क्या लगाऊं। देखो यहाँ पे जो बात की गई है वो ब्रिजेस की बात की गई है, तो आईआरसी का रिकमेंडेशन था कि ब्रिज में आप अपनी जो रोड दो, रोड का विड्थ दोगे वो ज्यादा देना पड़ेगा आपको, क्योंकि बहुत सारे जो पेडेस्ट्रियन भी चलते हैं तो वहां पे आपको ज्यादा सेफ रखना पड़ेगा। तो हम वैल्यू रखते हैं, value is D and 4.25 metre is used in the bridge construction width. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। The footpath are higher than the road surface, what is the range of their height. जो आप फुटपाथ को प्रोवाइड करते हैं आपकी रोड सरफेस से ऊपर, तो आप कितना प्रोवाइड करेंगे and what is the range of the their height, height का जो रेंज रहेगा वो कितना रहेगा। रंजीत कुमार, हाँ नहीं बीटेक वाले भी देंगे ना, बीटेक वाले कौन से। अब देखो आ, राजस्थान, राजस्थान ने rajasthan je वाले एग्जाम में उन्होंने पता नहीं क्या बकैती करी है लास्ट में कि आपने जो फॉर्म भरा है, जो लास्ट वाला भरा है हम उसको करेंगे। पहले बोल बोला बोला नहीं आपने साफ साफ कि ये देना है वो देना है, आपने बोला दोनों भर सकते हैं, आप बोल रहे हैं एक भर सकता है, पता नहीं क्या हो रहा है यार। पता नहीं भा, भांग पी के बनाते हैं क्या नोटिफिकेशन, पहले कुछ और बाद में कुछ और निकलता कुछ और ही है, दिमाग सड़ा के फेंक दिया बिल्कुल ही। अब बच्चों ने तो फॉर्म भर दिए हैं, अब मैक्सिमम ऐसे हैं जिन्होंने डिप्लोमा बाद में भरा है, बीटेक का पहले भरा है और डिप्लोमा उनके पास है नहीं, अब क्या करेंगे वो।
दिमाग खराब करके फेंक रखा है बस। The footpath are higher than the road surface, what is the range of their height. अब उनसे जाकर लड़ो। चलिए अब देखो हम बात करेंगे कि आ, फुटपाथ पे यदि मैं बात करूं कि आ, जो हाइट है, जो हाइट है वो क्या होगी, तो मिनिमम जो विड्थ आपकी फुटपाथ पे यूज की जाती है, मिनिमम जो मैं विड्थ की बात करूंगा, देखो यहाँ पे हाइट भी की बात की जा रही है, मिनिमम विड्थ की मैं बात करूंगा तो इट इज 1.50 मीटर, ठीक है, ये आपकी मिनिमम विड्थ प्रोवाइड करते हैं। जो हाइट है, यदि मैं हाइट की बात करूंगा तो हाइट का जो रेंज रहेगा वो आपका मिनिमम जो हाइट होती है वो 15 सेंटीमीटर होती है। It is a minimum height. क्या होगी ये? ये आपकी जो मिनिमम हाइट है वो 15 सेंटीमीटर है। अब क्या होता है कि जब हम बात करेंगे कि what is the range of their height, तो 15 से 20 सेंटीमीटर के बीच में हम इसको डिस्क्राइब करते हैं। And A is answer for this question, ठीक है, 15 से 20 सेंटीमीटर की जो हाइट है हम उसको डिस्क्राइब करेंगे। हाँ ठीक है, तो आप अपनी तैयारी करिए, और जो बीटेक वाले स्टूडेंट हैं आ, उनका के लिए बोलूंगा, देखो यूपी में अभी वैकेंसीज आने वाली हैं आपकी जे वालों के लिए, पर आप जो बीटेक वाले बच्चे हैं उनको भर नहीं पाएंगे, तो आप अपने यूपीपीएससी ए वाले एग्जाम पे ज्यादा फोकस करिए। पूरा एक महीना बचेगा, इसके बाद अपना पूरा जान लगा दीजिए उस पर, क्योंकि 7 साल बाद वैकेंसी आई है, फिर दोबारा दोबारा नहीं आएंगी, ये बात ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, which instrument is used for the measurement for the longitudinal coefficient of friction. पूछ रहा है आपका कि जो लॉन्गिट्यूडनल कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है उसको मेजर करने के लिए मैं कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करूंगा। यूकेपीएससी का कुछ नहीं पता भाई, नहीं पता अभी, ठीक है भाई, वो देंगे इस बार तुम्हें लालच देंगे। अभी आ, अभी आपके चुनाव आने वाले हैं तो लालच से ही आते हैं भाई, पता नहीं यार क्या सोच के लालच देते हैं लोग। अब यार जनता पागल नहीं है, को किसने कह दिया पागल है? पागल नहीं है, लोग समझ जाते हैं यार, पर फिर भी लोग ऐसे काम करते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आगे जवाब देंगे, मेरे पास टाइम कम है, मैं ज्यादा बकैती नहीं करूंगा, ठीक है, बट बकैती नहीं यार, ये जब दिल दुखता है ना तो निकलता है फिर मुंह से। अब the which instrument is used for the measurement of a longitudinal coefficient of friction. तो यदि मैं लॉन्गिट्यूडनल कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की बात करूंगा तो आपको पता है कि जो बम्प इंडिकेटर है वो हम अनइवननेस इंडेक्स निकालते हैं। क्या निकालते हैं? We are determine the unevenness index. अब हम बात करेंगे कि देखो ये जो बम्प इंडिकेटर है ये आपका अनइवननेस इंडेक्स निकालेगा, it is a unevenness index निकालते हैं। अब हम बात करेंगे कि जो आपका रफोमीटर है वो यूज किया जाता है for the coefficient of friction निकालने के लिए। लॉन्गिट्यूडनल कोएफिशिएंट फ्रिक्शन निकालने के लिए हम रफोमीटर को यूज करते हैं, ना कि बम्प इंडिकेटर को। ओके, तो आंसर क्या होगा? C, and C is answer for this question. चलता हूं नेक्स्ट पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है which the following forces will occur when the vehicle move on a curve. जब आपका जो व्हीकल है वो आपका मूव करता है किसी कर्व में तो कितने टाइप के जो फोर्सेस हैं वो ऐड करते हैं। मान लो मेरे पास ये कर्व है और मेरा एक व्हीकल मूव कर रहा है, तो इस व्हीकल पे कितने टाइप के जो फोर्सेस हैं वो ऐड करेंगे। लिखा हुआ है weight of the vehicle, the weight of the vehicle is acting downward and the centrifugal force is acting this word. Okay, अब क्या होगा कि अब हम बात करेंगे the perpendicular forces, volume of the vehicle, volume of the vehicle is not used. ठीक है, परपेंडिकुलर फोर्सेस का मतलब क्या है, या तो आपका इसके पैरेलल फोर्स होगा तो वो आपका फ्रिक्शन फोर्स होगा। तो जब भी हमारा जो व्हीकल मूव करता है तो हमारी दो चीजें होती हैं कि जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है उसको आपका बॉडी का वेट टेकन इनटू अकाउंट कर रहा हो, और नहीं कर रहा है तो फिर हमें सुपर एलिवेशन को प्रोवाइड करना पड़ता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को रोकने के लिए, ठीक है, या बैलेंस करने के लिए। तो आंसर क्या होगा इसका, the one and two, the weight of the vehicle and the centrifugal force is acting and the A is answer for this question. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है the water bound macadam roads in heavy rainfall region generally recommended value of a camber. Water bound macadam है, हैवी रेनफॉल हो रहा है, तो बताइए कितना होगा इसका वैल्यू क्विकली। चलो आपको पता ही है कि जब हम वाटर बाउंड मैकेडम की बात करते हैं तो आपकी जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, इट इज 2.5 से 3% के बीच में होती है, 2.5 से टू थ्री परसेंट, और 3% is use for the heavy rainfall. तो इसमें से जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर होगा वो वन बाय थ्री थ्री होगा एंड the B is answer for this question. आया ना आगे सबका? चलो बढ़िया है, चलते नेक्स्ट पे करिए से। देखो ऐसे क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आएंगे और इनमें आपको थोड़ा सा अप्रोक्सीमेशन का यूज करना पड़ेगा। ये ऐसा ना हो कि कैलकुलेशन देख के अब छोड़ दिया, थोड़ा बहुत अप्रोक्सीमेशन का यूज करना पड़ेगा फॉर द कैलकुलेशन पर्पस। देखो मैं करता हूं, calculate the extra widening necessary in the four lanes, N की वैल्यू आपको दी हुई है four lanes and the radius of curve आपको दी हुई है, आर आपको दिया हुआ है 150 मीटर, गिवन व्हील बेस दिया हुआ है, wheel base of design vehicle is to be metre and the L आपको दिया हुआ है 5 मीटर। तो आपसे पूछा है डिजाइन, क्या पूछा है आपसे, एक्स्ट्रा वाइडनिंग पूछा है, तो ई डब्ल्यू आपसे पूछा है, it is N L square divide by two R plus के V divide by nine point five root R, जहां पे जो आपका वी है वो किलोमीटर पर आर में है। अब देखो नंबर ऑफ लेंस की मैं बात करूंगा तो नंबर ऑफ लेन हम जो यूज करते हैं वो 4 यूज करते हैं एंड द आपका जो व्हील बेस होगा, व्हील बेस की वैल्यू आपकी 5 होगी and this is 5 square, the radius of curve आपको दिया हुआ है 2 इंटू वन फिफ्टी।
प्लस के वी, वी की वैल्यू कितनी दी हुई है, वी की वैल्यू आपको दी हुई है 55 kilometre, the 55 and this is 9.5 and root 150। देखो अब आपको पता है कि देखो 12 का जो स्क्वायर होता है वो होता है आपका 144 और 13 का स्क्वायर होता है 169। तो अब, अब आपको ये बात समझ में आ गई है कि जो वैल्यू होगी वो 12 पॉइंट कुछ होगी, क्योंकि 13 होती तो 169 होता, तो ये जो वैल्यू आएगी वो 12 के करीब होगी। तो इसको मैं सोल्व कर लेता हूं, तो 4, ये कितना हो गया 4 into twenty five, this is 2 into one fifty. तो यदि मैं इसको पांच पच्चीस, पांच या पंद्रह, थ्री जीरो, पांच छंग तीस, दो दूनी चार और वन बाई थ्री, तो ये तो वन बाई थ्री आ गया एंड दिस इज पॉइंट थ्री थ्री। यदि मैं इसको सोल्व करूंगा तो ये 12 आ जाएगा और ये आपका ये आ जाएगा। तो आप 12 से कैलकुलेशन करिए और उसके आसपास जो, जो नंबर होगा उसको चेक करेंगे। पर यहाँ पे जो आंसर दिए हुए हैं वो पास पास दिए हुए हैं, तो 0.92 मीटर, 0.93 मीटर, 0.94 मीटर। तो यदि आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो बताइए कितना आंसर आ रहा है इससे, बी आ रहा है 0.93 आ रहा है। तो यदि आप इस, बस यही है तरीका करने का कि 144 आपका पास में है तो 12.2, 12.3 के करीब आंसर आप 12 मान लीजिए। यदि आप 12.2 से डिवाइड देंगे तो वैल्यू कम आएगी, यदि 12 से दोगे तो वैल्यू ज्यादा आएगी। तो हम वैसे इसको कैलकुलेट कर सकते हैं कि जो वैल्यू आपकी आ रही है आप उससे कम ले सकते हैं। ये होता है अप्रोक्सीमेशन करना, तो ये आपको आना चाहिए। तो यदि आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो आंसर बताइए क्या आ रहा है, बी आ रहा है। अच्छा चलो ठीक है, एंड बी is answer for this question. इसको आपको ऐसे ऐसे कैलकुलेट करना है। वैसे मुझे लग रहा है कि जो ऑप्शन है वो किसी और के आगे है इसमें, चलो कोई बात नहीं फिर भी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, जवाब देंगे। नहीं इतना, इतना ज्यादा, इतना ज्यादा क्लोज नहीं आएंगे ऑप्शन, इसमें ज्यादा क्लोज दे रखे हैं बट उसमें इतना क्लोज नहीं आएंगे, उसमें आपका ढेर सारा डिफरेंस होगा। नहीं तो यार बच्चा कैसे कर पाएगा, यदि 0.95, 0.93, 0.94 बिल्कुल, तो फिर वो एग्जैक्ट कैलकुलेशन करनी पड़ेगी ना फिर तो। नहीं देखो पहले पढ़ना पड़ेगा रवीना, आ, आपको पहले ही पढ़ना पड़ेगा। एक एग्जाम में मैंने देखा था सी एच एस एल के कि आपको फरवरी तक की आई है जो करंट आई है, लेकिन अभी क्या है कि आपका जो पूछ रखा है उन्होंने अगस्त का पूछ रखा है, सितंबर का पूछ रखा है, तो आपको उसका देखना पड़ेगा, आपको करना पड़ेगा। कर लो यार ये सब तो कोरोना पे क्वेश्चन काफी कम पूछे जा रहे हैं क्योंकि कोरोना सब पढ़ के जा रहे हैं। चलिए what is answer for this question, ध्यान रखेंगे। What is a useful estimation of a highway user revenues, combinations of accidents rate and the establishment of the volume trend. देखो क्या होता है, हम डिफरेंट टाइप के जो ट्रेंड है उनको डिस्क्राइब करते हैं। जैसे आपका एनुअल एवरेज डेली ट्रैफिक हुआ, एवरेज डेली ट्रैफिक हुआ जो हम 7 डेज में करते हैं, and this is annual and average weekend हम करते हैं, ठीक है, या इसको हम डेली करेंगे, इसको हम आपका वीकेंड पे करेंगे। तो जो हम बात करते हैं आपके रिवेन्यूज, रिवेन्यूज की या फिर एक्सीडेंट रेट के लिए, हम हमेशा एवरेज एनुअल डेली ट्रैफिक पे काम करते हैं, एडीटी, ठीक है। ये आपका सबसे ज्यादा क्या होगा, सबसे ज्यादा प्रिसाइज होगा और सबसे ज्यादा आपको स्टैंडर्ड रिजल्ट डिस्क्राइब करेगा। The answer is A, A is answer for this question. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नमस्ते अनिल जी, कैसे हैं आप? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया था, shape of the stop sign according to the IRC. इतना इतना पूछा है आपसे कि जो स्टॉप साइंस होते हैं उनका जो साइज होता है वो कैसा होता है, बोलिए। ठीक है, आज आपको दो तीन क्वेश्चन नए मिलेंगे, जैसे कि मान लो कल को आप सीपीडब्ल्यूडी में चले जाओगे तो वहां पे आप सीखोगे उस चीज को, तो मैंने वो क्वेश्चन में डाले हुए हैं, वो आपको वहां सीखेंगे, पर वो आज आप यहाँ पे सीखेंगे। जाते हैं। चलो अब देखो बात करेंगे कि, कि जो शेप होती है आपके स्टॉप साइन की वो ऑक्टागोनल शेप होती है, है ना। उसमें क्या होता है कि जो आपका बैकग्राउंड कलर होता है वो आपका रेड होता है। यदि मैं ऑक्टागोनल शेप बनाऊंगा, ठीक है, ठीक है, ऑक्टागोनल शेप बनाऊंगा तो उसमें क्या होता है, यहाँ पे आपका स्टॉप लिखा हुआ होता है और ये जो आपका बैकग्राउंड कलर है ये आपका रेड होता है और ये लिखा हुआ होता है आपके इसके शेड, शेड जो होती है शेड लाइन वो व्हाइट होती है। ये पूछा जाता है कि एग्जाम में ध्यान रखेंगे। एंड दिस इज 980 mm, 980 mm की इसकी हाइट होती है, इसको भी आप याद रखेंगे। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, जवाब देंगे। बोला गया आपसे the anoscope is used to determine, जो आपका एनोस्कोप है वो क्या आ, क्या निकालने के लिए यूज किया जाता है, spot speed, average speed, travel time, none of this. जल्दी से। व्हाइट बॉर्डर होता है, बिल्कुल सही बात है। चलो अब देखो क्या बात करेंगे कि आपको बताया कि जो एनोस्कोप होता है वो स्पोर्ट स्पीड निकालने के लिए कैलकुलेट किया जाता है कि जो आपकी स्पोर्ट स्पीड है, स्पोर्ट स्पीड क्या होती है, it is a instantaneous speed. यदि मैं किसी पर्टिकुलर जोन में इंस्टेंटेनियस स्पीड देखूंगा व्हीकल की, वो आपका स्पोर्ट स्पीड होती है, उसको कैलकुलेट करने के लिए हम एनोस्कोप को यूज करते हैं। And the A is answer for this question. चलते हैं नेक्स्ट पे। ठीक है, थोड़ा तेज पढ़ा रहा हूं मैं काफी, पर मेरे पास टाइम कम है तो इसलिए मैं आपको जल्दी करा रहा हूं, है ना, उसके लिए माफी चाहता हूं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके, और वैसे भी भाई माफी क्यों, माफी माफी में माफी मत नहीं मांगूंगा मैं, क्यों? क्योंकि यार लास्ट टाइम चल रहा है वैसे ही, और अभी मैं आपको पढ़ाऊं, अभी मैं आपको एक चीज समझाऊंगा तो फिर क्या फायदा। <laughs> देखो एंजाइटी होती है, सबको होती है, यदि आपको हो रही है तो आप भी एक ह्यूमन बीइंग हो, है ना। ऐसा नहीं है कि आप, यदि आपको नहीं हो रही है तो आप एलियन हो, सच में। <laughs> सबको होती है यार। तो आप उसको थोड़ा सा मेंटेन रखिए और पढ़ाई पे ज्यादा फोकस करिए। लास्ट टाइम पे ज्यादा प्रेशर नहीं लेना यार, इतना ज्यादा हार्ड पेपर नहीं आता कि पता नहीं क्या बवंडर आ जाएगा। यदि आप चीजों को ढंग से करेंगे तो मैच करेंगे तो अच्छा स्कोर कर सकते हैं।
चलिए, what is answer for this question, ध्यान देंगे, the capacity of the single lane road. यदि मैं कैपेसिटी की बात करूंगा तो this is a design capacity. क्या है ये? ये आपकी एक डिजाइन कैपेसिटी है। तो यदि मैं इसकी बात करूंगा तो मैं कैसे लिखूंगा? तो आपको पता है कि जो डिजाइन कैपेसिटी होती है it is 1000 V by S and the S is a S is a distance between the two vehicles. तो ये क्या होगा कि direct proportional to the average centre to centre spacing of the vehicle, ये पहला गलत हो गया। Inversely proportional to the vehicle speed, ये भी गलत हो गया। And the depends on the ambient temperature, ये भी गलत हो गया। And the answer is D, and D is answer for this question. ठीक है, average centre to centre spacing of the two vehicles के बीच का डायरेक्टली इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। ओके, तो आंसर क्या है? D, and D is answer for this question. चलिए, it is very nice question, जवाब दीजिए। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है the which the following is not an example of a regulatory sign. इनमें से कौन सा आपका रेगुलेटरी साइन का साइन नहीं है? चलिए, क्या आंसर है इसका? कुछ बोल रहे हैं स्टॉप साइन। अरे मैं आपको कई बार बता चुका हूं, देखो stop sign, give way sign, one way sign, ये एक बात मैं आपको कई बार बता चुका हूं, पर बच्चों को बड़ा डाउट हो जाता है इसमें कि यदि मैं आपसे बोलूं कि स्टॉप साइन लगा हुआ है तो आप बोलोगे it is a warning sign, but ये वार्निंग साइन नहीं होते हैं, it is a regulatory sign. क्या होते हैं ये? ये रेगुलेटरी साइन होते हैं जो आपके एक नॉर्म्स पर डिपेंड करते हैं कि आपको ये मानने पड़ेंगे। स्टॉप साइन लिखा हुआ है तो आपको स्टॉप करना पड़ेगा। गिव वे है तो रोड आ रही है तो आपको जो आपके पेडेस्ट्रियन जा रहे होंगे उनको आपको टाइम देना पड़ेगा। ठीक है, तो ध्यान रखें इस बात को कि जो आपका ये है which the following is not example of a regulatory sign, तो stop sign, give way sign and one way sign, ये सारे सारे आपके रेगुलेटरी साइन है। लेकिन जो आपका टी इंटरसेक्शन साइन है ये आपका वार्निंग साइन है, it is your warning sign. T intersection sign, no no sorry sorry, it is not warning sign, it is a informative sign. ये क्या है आपका? ये आपका इंफॉर्मेटरी साइन है, इंफॉर्मेटरी साइन है। ये आपको इंफॉर्मेशन दे रहा है कि यहाँ पे आपका टी इंटरसेक्शन लाई करेगा। ठीक है, तो टी इंटरसेक्शन क्या है आपका? एक इंफॉर्मेटरी साइन है, it is a informatory sign not a warning sign. ठीक है, तो यह बात आपको ध्यान रखें। बहुत से बच्चों को कंफ्यूजन है कि सर स्टॉप साइन कैसे हो गया रेगुलेटरी? अरे रेगुलेटरी होता है तो होता है। अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे हो गया, जवाब दीजिए।
हम्म, पता है तुमने ब्लॉक कर दिया।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब दीजिए। Calculate the equivalent radius of a resisting section of a 20 centimetre thick slab if the ratio of the radius of wheel load distribution to the thickness of slab is 0.5। बोलिए, कैसे करेंगे? देखो क्या होता है, जब हम रजिस्टिंग सेक्शन की बात करते हैं तो वो फॉर्मूला है, बड़ा बड़ा सा फॉर्मूला, वो आपको याद होना चाहिए, नहीं याद है तो याद कर लो यार। क्या फॉर्मूला होता है? It is under root 1.6 A square plus के एच स्क्वायर माइनस के 0.675 एच। और ये तब होता है जब A is less than 1.724 H, ये तब होता है। यदि ऐसा नहीं है तो बी इक्वल्स टू ए हो जाता है, बी इक्वल्स टू ए हो जाता है। अब बात करते हैं, इफ द सेक्शन आपको दिया हुआ है, calculate the equivalent radius of the resisting section of 20 centimetre, तो आपको ए दिया हुआ है 20 centimetre. If the ratio of the radius of wheel load and to the thickness of slab is 0.5, तो ए बाय एच आपको दिया हुआ है 0.5। ठीक है, यदि मैं बात करूं आपके कि ए बाय एच की वैल्यू आपको दी हुई है 0.5, तो यहां से आप एच कैलकुलेट कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं? देन, uh, 1/2 मान लेता हूं मैं इसको, then the H H equals to 40 centimetre. ठीक है, ओके, बात समझ सभी को। The calculate the equivalent radius of resisting section of 20 centimetre thick slab दिया हुआ है। Okay, this is not A, it is H, it is H. H आपको दिया हुआ है 20 सेंटीमीटर, क्योंकि ए तो आपको निकालना पड़ेगा ना पहले, ए तो आपको निकालना पड़ेगा, क्योंकि जो ए होगा वो आपका रेडियस ऑफ व्हील बेस होता है। देखो यहाँ कंफ्यूजन नहीं करना है आपको, दो चीज ध्यान रखेंगे कि यदि मैं आपकी ये रोड सरफेस है और ये आपका व्हील बेस है, ठीक है, तो व्हील बेस का जो आपका रेडियस होगा वो ए होगा, और ये कितने पार्ट में इंप्रेशन कर रहा है, वो इंप्रेशन, वो इंप्रेशन का जो रेडियस है वो आपका होता है रेजिस्टिंग सेक्शन का रेडियस। रेजिस्टिंग सेक्शन का रेडियस क्या है, वो आपका बी होता है। अब यहाँ पे जो आपको दिया हुआ है वो आपका radius of wheel load distribution निकालना पड़ेगा आपको, तो एच आपको 20 दिया हुआ है एंड ए बाई एच आपको 0.5 दिया हुआ है, एंड this A equals to कितना हो जाएगा, 10 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो अब निकाल लो यहां से कितना होगा, अंडर रूट 1.6, और ए कितना दिया हुआ है आपका 10 का स्क्वायर प्लस के एच की वैल्यू कितनी दी हुई है, 20 का स्क्वायर माइनस के 0.675 इंटू एच की वैल्यू कितनी दी हुई है, एच की वैल्यू आपकी हो गई 20 सेंटीमीटर। ठीक है, क्योंकि भाई आपको समझ में आ रहा है, यदि मैं ए बाई एच की वैल्यू को याद करूंगा तो तभी मैं इसका फॉर्मूला लगा सकता हूं, क्योंकि ए बाई एच की वैल्यू आपकी 1.724 एच से कम आ रही है। तो यदि आप यहां से कैलकुलेट करेंगे तो कितना आएगा ये, तो 100 स्क्वायर तो 1600, 160 हो गया ये, एंड दिस इज 400, 400 हो गया ये, एंड दिस इज माइनस 0.675 इंटू 20। ठीक है, अब देखो यदि ये आपका 400, इन, इन सब क्वेश्चन को करने का सबसे बेस्ट तरीका यही है सर, आरसीसी और सीटी कर दिए गई, ये क्या हो गया। अब देखो, अब हम बात करेंगे कि जो आपका ये 160 है, ये 400 है, तो ये कुल मिला के आपका 560 बनेगा। अब आप सोच रहे हो कि 560 को मैं कैसे लिखूंगा। देखो जब मैं 23 का स्क्वायर करता हूं तो 576 आता है, ओके, 529 आता है 23 का स्क्वायर, 24 का जो स्क्वायर आएगा वो आपका 576 आएगा। 23 का स्क्वायर करेंगे तो आपका 529 आएगा और 24 का स्क्वायर करेंगे तो 576 आएगा। तो आपको ये बात समझ में आ चुकी है कि जो वैल्यू है वो 23 से 24 के बीच में लाई करेगी एंड दिस इज 20, मैं इसको 23 लिख देता हूँ, मान लो मैं इसको 23 लिख दिया। अब 0.675 इंटू 20 आप कर सकते हैं, वो तो बड़ा आसान है करना। तो उसमें यदि आप इसको करोगे तो तेरह, तेरह दो तीन छह, तो तेरह पॉइंट, तेरह पॉइंट फाइव मान लेता हूं मैं इसको। अब 23 में से 13 घटाओ तो यदि आंसर जो आएगा वो 10 के करीब आएगा ना, 10 के करीब आएगा तो ऑप्शन किसमें मैच कर रहा है, एक ही ऑप्शन मैच कर रहा है and B is answer for this question. ऐसे किए जाते हैं, ये ना हो आप वहां पे सोच रहे हैं कि 560 का स्क्वायर, 560 किसका स्क्वायर होगा, ऐसा मत सोचना, आपको अप्रोक्सीमेशन आना चाहिए for the exam point of view. बात में सभी को ये समझ में आया, इसको हम बोलते हैं अप्रोक्सीमेशन करना, ये आप ध्यान रखेंगे for the exam point of view. ऐसे क्वेश्चन चुटकियों में हो जाते हैं यदि आप करना चाहेंगे तो, क्योंकि यहाँ पे आपके जो वेरिएशन दिया हुआ है वो बहुत ज्यादा दिया हुआ है, जब वेरिएशन बहुत पास पास दिया हो तब दिक्कत आती है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। नहीं आया बे बिने संतरा, संतरे भाई साहब देखो, देखो बुरा मत मानना मेरी बात का, ठीक है, मैं ऐसा बोल देता हूं पर टेंशन लेने वाली बात नहीं है। देखो मैं ये बोल रहा हूं कि यदि आपका यहाँ पे 160 था और ये आपका क्या था, ये आपका 400 था और ये आपका 0.675 इंटू 20 था, तो ये आपका क्या आ गया, ये आपका 560 आ गया ना। This is your 560 and this is 30.5। ये तो आप कर सकते हैं कैलकुलेशन, इसको तो आप कर ही सकते हैं। मैं ये बोल रहा हूं कि जो 560 है ये आपके 23 का स्क्वायर क्या होता है, इट इज 529, और जो 24 का स्क्वायर है वो तो आपको याद करना पड़ेगा, वो आपका 576 है। तो इन दोनों के बीच में वैल्यू लाई कर रही है, तो इन दोनों के बीच में कोई वैल्यू कुछ भी हो सकती है। मैंने 23 ही मान लिया, मैंने क्या मान लिया, मैंने 23 ही मान लिया। यदि मेरा ये 23 हो गया और ये मेरा 13.5 है, तो मुझे ये बात समझ में आ रही है कि मेरा 9-10 के बीच में आंसर आने वाला है, और 9-10 के बीच में आपका क्या है, एक ही ऑप्शन मैच कर रहा है। देखो ना जरा, 9 और 10 के बीच में कौन सा आंसर मैच कर रहा है, एक ही मैच कर रहा है, इज 10.16, क्योंकि मैंने वैल्यू कम माना है, मेरी वैल्यू ज्यादा रहेगी तो मुझे आंसर जो आएगा बड़ा आएगा, तो 10.16 करेक्ट आंसर। ऐसे हम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आसान क्वेश्चन है, इनको आप कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आगे जवाब देंगे। The shape of the give way sign in the traffic signal is. नमस्कार जी, नमस्कार शर्मा जी, बहुत दिनों बाद दिखाई दिए हैं, ठीक है। तो जिनका ब्रेकअप हो चुका है प्लीज वो ब्रेकअप सॉन्ग सुने, ठीक है, उससे आपको थोड़ा बहुत फीलिंग मिलेगी। जो आपने देखा होगा ये है दिल मुश्किल वाला गाना, सुनिए, आ, दो तीन बार सुनिए, फिर आपको थोड़ा सा अच्छा लगेगा और आपका जो ब्रेकअप हुआ है वो आपको अच्छी फीलिंग देगा, ठीक है। मतलब ऐसे ऐसे चीजें पूछते हैं उससे, सर ये मैंने आज सुबह खाना नहीं खाया, आज शाम को मैं नहाया नहीं था, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, the shape of the give way sign in the traffic signal is, तो आपको पता है it is a inverted triangle, तो ये आपका एक इन्वर्टेड ट्रायंगल बना, बनता है ऐसा, it is your inverted triangle. एक बात तो ध्यान रखेंगे कि ये आपका क्या साइन है, ये आपका एक रेगुलेटरी साइन है, it is your regulatory sign, ये आपका एक रेगुलेटरी साइन है। ओके, तो आंसर क्या होगा इसका, आंसर आपका हो जाएगा डी, एंड डी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। चलो नेक्स्ट, हाँ जो 2020 का बैच स्टार्ट हो रहा है वो आपका फिफ्थ ऑफ नवंबर से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। और 3 नवंबर को सूरज सर का बर्थडे है, मैंने आपको पहले बता दिया है। सूरज सर से पार्टी लेना चाहता है सारे, उनका बर्थडे है 3 तारीख का, आपको बता दिया पहले ही, खबरी बन गया हूं मैं। The Webster design method is used in method of speed study, determination of a road capacity, design of transition and design of a traffic signal. चलिए अब देखो क्या होता है, जो वेबस्टर मेथड हम यूज करते हैं तो उससे हम आपका साइकिल टाइम निकालते हैं, C equals to one point five L plus के फाइव माइनस के वन माइनस के वाई। तो यहाँ पे जो आपका एल होता है वो आपका टोटल लॉस टाइम होता है, and this is N T L. ये आपका एल क्या होगा, एल आपका हो जाता है एन टी एल प्लस के आर, जिसमें आपका loss time and the amber time दोनों को हम ऐड करते हैं, दिस रेड टाइम को भी हम ऐड करेंगे, and the Y is depend upon the saturation capacity, saturation flow and your normal flow, उन पर डिपेंड करता है, उन पे आपका डिपेंड करेगा। अब देखो क्या होगा कि हम इसको यूज करते हैं for the traffic signal and the D इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट पे। चलिए, हाँ जो आपका हाँ ऑप्टिकल साइकिल टाइम जो डिपेंड करता है वो हम निकालते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, जवाब देंगे। बोला गया आपसे the height of the kerb stone in case of semi barrier kerb. मैं आपको बता चुका हूं कई बार कि आपके डिफरेंट टाइप के कर्ब होते हैं, it is semi barrier, full barrier, ठीक है, ये आपके डिफरेंट टाइप के कर्ब होते हैं। यदि मैं सेमी बैरियर कर्ब की बात करूंगा, और ये आपको मैं पहले भी करा चुका हूं तो मैं आपको बार बार नहीं बताऊंगा। एंड सी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन 15 सेंटीमीटर। देखो आपके पता ही भी होगा कि 12 सेंटीमीटर, 15 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर के ऐसे हम कर्व को प्रोवाइड करते हैं। ये करिए, it is very good question, it is very good question, ठीक है। ये आपको ये ये जो चीज मैं यहाँ पे लिख रहा है क्वेश्चन, ये एक्चुअलिटी में आपको दिखाई देगा। जब आप जब आप सीपीडब्ल्यूडी जाओगे, भगवान करे कि आप सब सीपीडब्ल्यूडी में ही जाएं, तो वहां पे आपको ये सिखाए जाते हैं। जब आपकी क्लासेस होंगी तो वहां पे आपको ये सिखाए जाएंगे कि डिफरेंट टाइप के जो रोड्स होती हैं उनका क्या क्या पार्ट होता है, किन रोड को हम आपकी नेशनल हाईवे बोलते हैं, स्टेट हाईवे बोलते हैं, सब कुछ आपको सिखाया जाएगा। चलिए क्या आंसर है इस क्वेश्चन का, जवाब देंगे सभी के सभी स्टूडेंट।
ब्राउन बता रहे हैं अभिषेक शर्मा। <laughs> ब्राउन, ब्राउन कहां पढ़ लिए हो? ओके देखो अब हम बात करेंगे, कुछ स्टूडेंट ए बता रहे हैं, कुछ स्टूडेंट बी बता रहे हैं, कुछ डी भी बता रहे हैं। देखो अब upper part of the kilometre stone, जब आपने किलोमीटर स्टोन देखा होगा तो आपने ऐसा स्टोन देखा होगा, ओके ऐसा, इसमें यहाँ पे आपका व्हाइट कलर देखा होगा और ऊपर ऊपर यह जो कलर होता है ये डिफरेंट डिफरेंट शेड के होते हैं, ये आपके डिफरेंट डिफरेंट शेड के होते हैं। तो मुझे ज्यादा अच्छा होगा कि मैं इसको व्हाइट से बनाऊं, तभी आपको ज्यादा क्लियरिटी आएगी। ओके तो जब हम बात करते हैं आपके, जब मैं बात करूंगा कि आ, मैं ऐसे पूछूं कि स्टेट हाईवे के लिए ये तो आपका व्हाइट पार्ट रहेगा और ये जो ऊपर वाला पार्ट होता है ये चेंज होता रहता है, और ये चेंज होता है आपके डिपेंड डिपेंड करता है कि आपका स्टेट हाईवे है या फिर आपका ये नेशनल हाईवे है या फिर आपका ये विलेज रोड है, उन चीजों पर डिपेंड करता है। अब देखो जब हम बात करते हैं आपके, यदि मैं बात, बात करूं आपके in the case of state highway, ये जो आपका कलर रहेगा इस कलर को हम ग्रीन बनाते हैं, ठीक है। तो ये आपका कलर जो होगा वो आपका ग्रीन कलर का होगा। किसके लिए होगा ये? ये आपका स्टेट हाईवे के लिए होगा। स्टेट हाईवे के लिए ये वैल्यू आपकी ग्रीन रहेगी, ठीक है। अब यदि इस वैल्यू की मैं बात करूं तो ये वैल्यू आपकी येलो हो जाती है, it is yellow in the case of national highway. National highway के लिए आपकी येलो हो जाती है। अब मुझे बता दो कि जो आपका विलेज रोड होगी, ठीक है, यदि मैं बात करूं आपके आ, ये ऐसे बनती है भाई, ऐसे तो होते हैं। अब मैं बात करूंगा कि यदि आपकी विलेज रोड है, आपको दिख रहा है कि यहां से आपका जो विलेज रोड है वो स्टार्ट हो गई है, तो उसके लिए आपका जो कलर होगा, इस वाले पार्ट का जो कलर होगा वो कैसा होगा, कैसा कलर होगा उसका? कलर दे रखे हैं मैंने आपको सारे सारे, बता दो कौन सा कलर होगा। <laughs> ग्रीन एंड विलेज रोड के लिए व्हाइट, नहीं पता। <laughs> विलेज रोड रेड होती है, ठीक है। तो जो विलेज रोड होती है वो आपकी होती है ऑरेंज, ऑरेंज कलर की होती है। ऑरेंज, ऑरेंज वाला पार्ट जो आपको दिखाई देता है ऊपर वाले पार्ट में, वो आपको दिखाया जाएगा, ठीक है। ये आपको ध्यान रखनी है for the exam point of view, ये आपको सिखाया जाएगा, सब चीज मजा आता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। Black top major district road, बिल्कुल सही बात है। जब भी मेट मूवी देख लो। <laughs> जब we met movie देख लो, हाँ देख लो भाई। <laughs> बोलिए, the background colour of the informatory information traffic sign board, जो आपके इंफॉर्मेशन ट्रैफिक साइन बोर्ड आपको दिखाई देते हैं उनका बैकग्राउंड कलर कैसा होता है? ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जा रहे हैं एग्जाम में आजकल, क्योंकि ट्रेंड एग्जाम का ये, तो आपको एग्जाम के ट्रेंड के हिसाब से अपनी प्रिपरेशन को देखना पड़ेगा कि ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो मैं इनको कैसे ऐसे याद कर लूं। ओके, तो आंसर क्या होगा इसका? कुछ स्टूडेंट सी बता रहे हैं, कुछ बी बता रहे हैं।
बोलिए क्या आंसर होगा इसका? कुछ सी बता रहे हैं, कुछ बी बता रहे हैं, रेड भी बता रहे हैं। अरे व्हाइट बता दो, येलो बता दो, ग्रीन बता दो, रेड बता दो, सब बता दो, ठीक है। तो ध्यान रखिए इस बात को, it is a green in colour, green colour का होते हैं ये, एंड सी is answer for this question. अरे भैया जिन्होंने जो येलो बता रहे हैं, एक बार मतलब रोड पे चलते ही नहीं होगा बिल्कुल भी, हवा में उड़ते हो क्या? जब आप जाओगे रोड पे दिखते नहीं आपको <laughs> कि ग्रीन कलर के लगे हुए हैं बोर्ड। हाँ तो वही कतई। चलो हल्के गुलाबी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ वैसे ब्लू कलर के भी होते हैं, बट अभी जो चल रहे हैं वो आपके, वो डिपेंड करता है कि किस टाइप का रोड है, पर हम जो मानते हैं मैक्सिमम जो बने हुए हैं इंडिया के अंदर वो ग्रीन कलर के बने हुए हैं। चलिए जवाब देंगे कि what is correct answer for this question. The minimum ductility range prescribed from the bitumen be used in the pavement construction is पंद्रह से बीस, पंद्रह से पचास से 75 centimetre is used in the ductility prescribed. अब मुझे बताओ कि यदि मैं आपके बिटुमन की डक्टिलिटी को चेक करूंगा तो मैं कौन से इंस्ट्रूमेंट से चेक करता हूं, कौन से इंस्ट्रूमेंट चेक करता हूं? तो आप ध्यान रखेंगे it is a briquette. Briquette testing machine से हम चेक करते हैं कि आपका जो बिटुमन है उसकी डक्टिलिटी क्या है। Okay, then B is answer for this question. चलते हैं नेक्स्ट पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। हाँ ब्रिकेट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, जवाब देंगे। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है the minimum desired, the minimum desired Marshall stability value for dense bituminous mix to be used in bituminous concrete surface courses. क्या आंसर है इसका? चलो जवाब देंगे कि what is answer of this question. मैं इसको आपको होमवर्क में देता हूं, दिस इज योर होमवर्क, ठीक है। मैं आपको जो होमवर्क देता हूं, आप सोचते हो कि, आप सब सोचते हो कि ये बेवकूफ है यहाँ खड़ा हुआ है, आप बहुत कम बच्चे जवाब दे पाते हैं, पर मेरा काम है होमवर्क देना। मैं इसलिए होमवर्क देता हूं क्योंकि ये क्वेश्चन थोड़े अलग होते हैं और मैं चाहता हूं कि आप इनको पढ़ें। यदि मैं इनका आंसर बताऊंगा आप रट नहीं पाओगे इनको और भूल जाओगे। तो यही बातें हैं कि आप इन पे थोड़ा रिसर्च करिए, रिसर्च करिए कि ये कैसे आया, मार्शल स्टेबिलिटी कहां पे यूज करते हैं, ठीक है। आप समझने वाले कुछ भी समझ सकते हैं, आप क्या कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, जवाब देंगे। In a highway construction engineering the equipment H M A means, जो आपका हाईवे कंस्ट्रक्शन करते हैं उसमें जो एच एम ए होता है उसका मतलब क्या होगा, बोलिए। देखो जो अब मैं बात करूंगा हाईवे कंस्ट्रक्शन इंजीनियरिंग में जो आपका equipment H A H M A होता है उसको हम बोलते हैं हॉट मिक्स एसफॉल्ट। क्या बोलते हैं इसको? उसको हॉट मिक्स, हॉट मिक्स नमकीन आती है वो हॉट मिक्स नहीं, हॉट मिक्स एसफॉल्ट प्लांट बोलते हैं, जहां से हम आपके एसफॉल्ट को बनाते हैं। ठीक है, जो डिफरेंट टाइप के आपके एसफॉल्ट बनते हैं वो डिपेंड करते हैं आपके क्यूरिंग पे कि आपका रैपिड क्यूरिंग है या फिर आपकी मीडियम क्यूरिंग है या फिर आपकी स्लो क्यूरिंग है, उन पर डिपेंड करता है। ठीक है, समझ गए आप सब। डी is answer for this question. चलते हैं नेक्स्ट पे, करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। चलिए जवाब देंगे क्विकली। क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है which one of the following defects indicate the progressive disintegration bituminous premixes carpet surfacing by a loss of aggregate। चलो ठीक है, कोई बात नहीं यार, मतलब रटो भी तो समझ के रटो। मेनली देखो रटना ही होता है लास्ट में, हर चीज याद ही होनी चाहिए, होनी पड़ती है। तो वो तो आप भूल जाओ कि जो साइंटिस्ट होते हैं वो रटते नहीं है, या जो एग्जाम निकालते हैं वो रटते नहीं है, तो सबसे ज्यादा रटेंगे। बट चीजों को रटना भी है तो समझ के रटो ना, ऐसे थोड़ी कि कुछ भी रट लिया, मतलब 800 केजी रट लिया, पर ये पता नहीं किस, किसका 800 केजी बिटुमन था या कुछ और था, पता नहीं क्या है। बोलिए what is answer for this question. देखो जब भी हम बात करते हैं कि आपका जो डिसइंटीग्रेशन हुआ बिटुमन प्रीमिक्सेस कारपेट का सरफेस का, तो सरफेस सरफेस में क्या होता है, सरफेस में आपको ऐसे गड्ढे गड्ढे से दिखाई देते हैं। In the case of bituminous road में आपको दिखाई देते हैं। तो ये जो गड्ढे हैं इनका मतलब ये है कि पैसा खाया गया है, नहीं, इसका मतलब ये है कि आपका पोर्ट होल्स बने हैं और वो तब बनते हैं जब आपका जो एग्रीगेट होते हैं, जो आपने एग्रीगेट यूज किया उनकी इंटरलॉकिंग नहीं हो पाई है, पार्टिकल्स की इंटरलॉकिंग नहीं हो पाई है और वहां पे आपके ऐसे ऐसे पोर्ट होल्स दिखाई देते हैं, इनको हम पोर्ट होल्स बोलते हैं। ए is answer for this question. जो रिवेलिंग बोल रहे हैं, रिवेलिंग मैं बताना चाहता हूं कि आपके सब ग्रेड पे जो भी डिफेक्ट्स हुआ उसका आउटपुट, देखो गड्ढे तो आपको ऐसे दिखाई देते हैं, जबकि जो रिवेलिंग वाला पार्ट होता है उसमें आपको ऐसा उभरा हुआ पार्ट दिखाई देता है। रिवेलिंग में आपको ऐसा उभरा हुआ पार्ट दिखाई देता है सरफेस पे। तो इन दोनों में डिफरेंस है, इन दोनों डिफरेंस को ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ध्यान रखें इस बात को। आंसर क्या हो जाएगा इसका, the in the pot holes is correct answer for this question. ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार आया हुआ है, तो ध्यान रखेंगे। चलिए धन्यवाद कल्याणी जी आपका बहुत बहुत।
डिलीट मत करो, ये फिर शुरू हो गया, जय महाकाल कर दूंगा मैं। <laughs> डिलीट मत करो, डिलीट मत करो। चलो नहीं, देखो आपका जो प्रीमिक्सेस हैं, प्रीमिक्सेस मतलब क्या होता है कि जो पार्टिकल्स आपने यूज किए पेमेंट की सरफेस पे, उनका इंटरलॉकिंग टूट गया है, उसको हम बोलते हैं। चलो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। बोला गया आपसे, क्वेश्चन में आपसे बोला गया है the flash point temperature of paving grades of bitumen as per their Indian standard. जो आप देखो क्या होता है ये, जो हम अब बिटुमन का फ्लैश पॉइंट करते हैं, फ्लैश पॉइंट से हम क्या निकालते हैं, क्या निकालते हैं फ्लैश पॉइंट से हम? The flash point is check for the temperature, और टेम्परेचर हमारा जो चेक करता है वो चेक करता है आपका सॉफ्टनिंग, कि आपका जो बिटुमन है वो सॉफ्टनिंग कब हो सकती है उसकी, ठीक है। इसमें आपने सुना होगा कि जो स्टील की हम स्टील बॉल यूज करते हैं उसका डाया पूछा जाता है, उसका वेट पूछा जाता है, वो सब हम यूज करते हैं। ओके, तो जब हम बात करते हैं आपके इंडियन स्टैंडर्ड के टेम्परेचर की, तो वो आपका होता है दो सौ बीस, 220 degree centigrade is the temperature used in the Indian standard, and B is answer for this question. ठीक है, चलते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। The bowl shape holes extended in the base course is called a pot holes. उसका रिवेलिंग ही होना चाहिए सर। नहीं नहीं, उसका पॉट होल्स ही होगा। चलो मैं एक बार देख लूंगा। सर 175 होता है, है ना? 175 इज स्टैंडर्ड वैल्यू जो हम टेस्ट करते हैं। यदि मैं इंडियन स्टैंडर्ड की बात करूंगा तो थोड़ा टेम्परेचर थोड़ा ज्यादा करना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पे एटमॉस्फेरिक कंडीशन ऐसी है। ठीक है, चलो मैं देख के बताऊंगा फिर आपको। फ्लैश पॉइंट तो आपका 175 होता है, लेकिन इंडियन स्टैंडर्ड की बात की गई है। ओके, जो बनाया हुआ है इंडियन का नहीं बनाया हुआ है, तो 175 से ज्यादा टेम्परेचर को हम रखेंगे इन दिस केस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। The Charpy test is used for the bending test and impact test, the fatigue test and the hardness test. तो ध्यान रखिए इस बात को, जो चार्पी टेस्ट यूज किया जाता है for the impact in the aggregate, जो आपके स्टोन्स होते हैं उनमें कितना इंपैक्ट हुआ, उस इंपैक्ट को चेक करने के लिए हम चार्पी टेस्ट को यूज करते हैं। The B is answer for this question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है, जवाब देंगे क्विकली। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है the lean concrete base is an example of composite pavement, semi rigid pavement, the flexible pavement and the rigid pavement. जवाब दीजिए। ओके ठीक है, ठीक है। अभी आ, क्या नाम है इनका, अभिषेक शर्मा।
देखो इंडियन स्टैंडर्ड पूछेगा तो आपको 220 करना है, यदि इंडियन स्टैंडर्ड नहीं पूछेगा तो आप पूछ रहा है कि वो आप जो टेस्ट कर रहे हैं फ्लैश पॉइंट टेस्ट, वो आपका 175 डिग्री सेंटीग्रेड पे करते हैं। चलो अब देखो बात करेंगे कि what is answer for this question. The lean concrete is an example of a composite pavement, semi rigid pavement, flexible pavement, rigid pavement. बोलिए। देखो अब, अब हम बात करेंगे, हम तो बढ़िया हैं, अब हम, अब हम बात करेंगे कि जो लीन कंक्रीट होती है उसका क्या मतलब होता है। लीन कंक्रीट मतलब ये होता है कि जो आपका सीमेंट है, सीमेंट पार्टिकल्स है, वो आपने कम यूज किए, सीमेंट की जो क्वांटिटीज है वो कम यूज की गई है। आपने एक बात सुनी होगी, इसको हम बोलते हैं एग्रीगेट सीमेंट रेशियो। क्या बोलते हैं? एग्रीगेट सीमेंट रेशियो सुना होगा आपने। एग्रीगेट सीमेंट रेशियो जब बढ़ता है तो आपका, आपका जो स्ट्रेंथ है उसको हम डिस्क्राइब करते हैं। लेकिन यदि मैं बात करूं कि एग्रीगेट सीमेंट रेशियो बढ़ रहा है मतलब क्या है, सीमेंट आपका कम हो रहा है। सीमेंट आपका कम हो रहा है तो मतलब आपका लीन कंक्रीट बन रहा है। तो लीन कंक्रीट को हम बहुत सारे तरीके में यूज करते हैं और इन सभी में भी हम यूज कर सकते हैं, फ्लेक्सिबल में, रिजिड में, सब जगह यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो लीन कंक्रीट का मतलब ये होता है, आप ये ध्यान रखेंगे कि fine particles and the cement quantity is less. तो आयोग ने इसका आंसर क्या दिया है, इज अ स्टार मार्क और 1 मार्क टू ऑल, 1 मार्क टू ऑल। पहले क्वेश्चन बना दो ऐसे ही ऊट पटांग, फिर आप अपने आप समझ में नहीं आता कि आंसर क्या होगा इसका, फिर बच्चों को नंबर दे दो। ठीक है, तो यदि मैं बात करूंगा कि सबसे ज्यादा जो यूज किया जाता है इन द आपका लीन कंक्रीट, तो is use in the composite pavement, composite pavement use किया जाता है, लेकिन इसमें सब में यूज कर सकते हैं आप लीन कंक्रीट को। ओके, तो इसका कोई आंसर नहीं दिया है इन्होंने, तो स्टार मार्क लगाया है, पता नहीं क्या सोच के पेपर बनाते हैं। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। <laughs> फिर कट ऑफ बढ़ जाती है। हाँ ये तो है ही। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। Which the following is the binding material in water bound macadam roads. जो आपके वाटर बाउंड मैकाडम रोड्स बनती हैं उनमें बाइंडिंग मटेरियल क्या यूज किया जाता है बताइए। तो सीमेंट लिखा हुआ है, sand, stone dust, brick dust. देखो वाटर बाउंड मैकाडम है तो सीमेंट तो यूज नहीं करेंगे क्योंकि आरसीसी में आप सीमेंट को यूज करते हैं, तो जो फर्स्ट ऑप्शन है वो तो नहीं हो सकता, सैंड भी नहीं हो सकता, ठीक है, क्योंकि ये दोनों यूज किए जाएंगे आपके आरसीसी कंस्ट्रक्शन में। अब बात बचा आपका brick dust and the stone dust. देखो क्या होता है कि जब हम बात करेंगे आपके वाटर बाउंड मैकाडम में, तो जो बाइंडिंग मटेरियल्स हम यूज करेंगे वो आपका स्टोन डस्ट यूज किया जाता है। स्टोन डस्ट हम करने को तो हम आपका ब्रिक डस्ट यूज कर सकते हैं, लेकिन जो ब्रिक डस्ट के अंदर सिलिका की जो परसेंटेज, परसेंटेज होती है वो बहुत ज्यादा होती है, ठीक है, और सिलिका एग्रीगेट रिएक्शन बन सकती है, तो हम क्या करते हैं वहां पे इसको यूज नहीं करते, इसलिए हम आपका स्टोन डस्ट यूज करते हैं in the case of water bound macadam. ठीक है, तो आंसर क्या है इसका? आंसर आपका हो जाएगा सी, एंड सी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलें आगे।
Sir cement water ratio और वाटर सीमेंट रेशियो में क्या है आंसर है? अवनीश शर्मा और शर्मा अवनीश में जो डिफरेंस है वही आपका सीमेंट वाटर रेशियो और वाटर सीमेंट रेशियो में है। कितने बजे है क्लास, कितने बजे है? हाँ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। The height of the dowel the height of the dowel above the road level should be not be more than. देखो क्या होता है कि जब हम यहाँ पे डॉवल्स की बात की जा रही है तो आप सोच रहे होंगे कि ये डॉवल क्या है। अब देखो, अब हम बात करते हैं कि मान लो मेरे पास ये मेरा रिवर वाला पार्ट था। अब इस रिवर वाले पार्ट पे आपने बम्स को प्रोवाइड किया, इट इज बम्स वाला पार्ट कि भाई यहाँ पे आपका जो इरोजन्स है वो नहीं होना चाहिए और बाद में आपकी जो विड्थ है रिवर को वो बढ़ाना पड़े। तो हम क्या करते हैं, आपके कुछ ऐसे एम्बैंकमेंट बनाते हैं, ऐसे एम्बैंकमेंट्स यहाँ पे आपके ऐसे एम्बैंकमेंट बनाए जाते हैं। इन एम्बैंकमेंट्स को हम डॉवल बोलते हैं। It is not a dowel bar, it is dowels. ये डॉवल्स क्या होते हैं, it is embankment part कि आपके जो बैंक है उसको ये स्टेबिलिटी प्रोवाइड करते हैं, उसको हम डॉवल बोलते हैं। ठीक है, तो हाँ द रोड लेवल से अबव बनाए जाते हैं ये आपके, और इनको हम डावल बोलते हैं। अब ये बात कर रहा है कि इनका जो हाइट रहेगा वो कितना रहेगा। ठीक है, बात समझ सभी को कि क्या बोलना चाह रहा हूं मैं। तो देखो ध्यान रखें इस बात को, जो इनका हाइट रखी जाती है it is 30 centimetre height and C इसका answer for this question. Dowel bar अलग होती है और ये डावल्स अलग होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब दीजिए। The magnitude of tyre pressure control the, क्या बोला गया आपसे? The magnitude of tyre pressure control the following: total thickness of pavement, number of layer of to be provided in the pavement, type of sub base and the base course, quality of material to be used in the upper layer of pavement. देखो जो टायर प्रेशर की हम बात करते हैं तो हम यहाँ पे बात करेंगे आपके रिजिडिटी फैक्टर की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? It is use a rigidity factor. तो आपको पता है कि जो रिजिडिटी फैक्टर हम बात करते हैं वो टायर प्रेशर और कॉन्टैक्ट प्रेशर को देख के चलते हैं। तो वो चेक करता है कि जो आपका बिटुमन रोड है, जो अपर लेयर है, उस अपर लेयर पे जो मटेरियल्स है उसकी क्वालिटी क्या है, उसको हम चेक करते हैं। And the answer is D, and D is answer for this question. आज का लास्ट सवाल मैं करता हूं, ये तो वही है, आज का लास्ट सवाल कर करके हम छोड़ते हैं, फिर आपको करिए। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन है, बताइए। The ruling gradient in hill roads आपको दिया हुआ है 6% and the horizontal curve is provided for the radius of 75 metre, the compensating gradient of road will be.
बोलिए क्या आंसर है इसका? बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है ये तो आपको पता ही है कि जब हम ग्रेड कंपनसेशन निकालते हैं तो आपको पता होना चाहिए it is minimum of 75 by R और 30 प्लस के आर बाय आर, ठीक है। अब यदि आपको रेडियस ही 75 दे दी है तो आपका जो ग्रेड कंपनसेशन की वैल्यू आएगी इट इज 1%। अब बात करते हैं कि कंपनसेटेड ग्रेडियंट कितना होगा, तो कंपनसेटेड ग्रेडियंट आपका हो जाएगा ग्रेड कंपनसेशन माइनस के, ये हो जाएगा आपका रूलिंग ग्रेडियंट, रूलिंग माइनस के grade compensation, and this is 6 minus के 1 एंड दिस इज 5%, 5%, ठीक है। जॉन्डिस हो गया, कोई टेंशन नहीं है, आप उसका इलाज हो जाता है, जॉन्डिस इतनी बड़ी बीमारी थोड़ी ना है, बस थोड़ी दवाई खानी पड़ेगी आपको टाइम टाइम। अब देखो यहाँ पे मेरा जो क्लास है वो खत्म हो गया है, क्योंकि मेरे पास 1 घंटे का टाइम था, मैं ज्यादा 1 घंटा 3 मिनट ले चुका हूं मैं, वैसे मैं 2 मिनट पहले ही बाद में आया था, तो पूरा 1 घंटा हो चुका है। चलो फिर मिलते हैं आपका नेक्स्ट क्लास में। अरे एक बार ही आंसर दो सर जी, देख रहे हैं, ठीक है। चलो मिलते हैं फिर आपका नेक्स्ट क्लास में, और प्लीज अच्छे से प्रिपरेशन करिए। देखो वैकेंसीज कम आ रही है, ज्यादा आ रही है, इन पे आप इतना ज्यादा डिपेंड मत करिए, आप अपनी प्रिपरेशन को रखिए। यदि आपकी प्रिपरेशन अच्छी होगी तो आप कहीं ना कहीं सेट हो जाओगे लाइफ में। यदि आप प्रिपरेशन को ऐसे सोच लोगे कि भाई नहीं हो रही है, हो रही है, नहीं हो रही है, अब क्या करें, या फिर इन फालतू की फालतू की डिबेट में भाग लोगे तो फिर कोई फायदा नहीं होने वाला है, आपकी जो पढ़ाई है वो डिस्टर्ब होगी, ठीक है। जो आपके पास मौके हैं उन पर आप बनाइए, बाद में देखा जाएगा जैसा हम करेंगे, जैसा भी होगा हम आगे देख लेंगे। यदि आपने फर्स्ट सेंटर पटना दिया था तो अभी स्टेटस नहीं दिखा, जिन जो बच्चे आपके आ, बिहार से हैं उनका स्टेटस अभी नहीं दिखाई देगा। जब आपका एग्जाम होने वाला होगा दिसंबर में, उससे 10-15 दिन पहले आपका स्टेटस दिखाई देगा, और बच्चों को सबका आ गया है और सब आप अपना चेक कर सकते हैं। चलो फिर मिलते हैं आपका नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत। और जो भी आपके कमेंट हैं, जो भी आपका फीडबैक है, वो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, और मिलते हैं फिर आपका नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय।